हुआ है तो यह टोपिक बज क्या है थे आपका ध्याना है अगर अलम ठिक मालोँ अपनी फिंस किसि सु और को ट्रांफल कर कर देते हैं कि तुम मिच्टर आलोक से पैसा ले लेना इसको नोब बोलते हैं विल्च endorsement ठीक है ध्यान दो जब कोई बंदा अपनी बिल्स को किसी और को ट्राफर कर देता है that is called बिल्स endorsement और ध्यान दो ये बिल्स हम due date तक ठीक है due date plus three तीन दिन का grace period होता है ठीक है यनि तीन महिने तीन दिन का grace period तब तक इसे ट्राफर कर सकते हैं और last में जिसके पास जाता है इसको गोलते है holder in due courses ठीक है मालो आलम ने ठीक है आदिल को ट्राफर किया ठीक है उसने फिर कुमार को ट्राफर कर दिया तो last में जिसके पास जाए अगर that is called holder in due courses अब मालो अगर कोई party मालो की अगरी से आल लोक ते वो deny कर देते हैं पैसे हम नहीं देपाएंगे that is called करता आपको bills dishonored ठीक है तो आई open meeting clear हो गई होगी यहाँ फीचर एक बहुत देख लेए ना आप लोग वही सारी बाते यहाँ पे है ठीक है